हेलो दोस्तों वेल्कम बेग गुज्राती चौश जम्प मैं धर्मिन रमोजी तरा आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों बहुत सारी लोग ऐसे जित्ती होते कि हम लोग इफोर अगेंड्स अनली इफाई खिलना पसंद करते हैं तो उनके लिए ये वीडियो खास है वाइट प्लेज इफोर और आप अगर इफाई के शौकिन है तो ये वीडियो जुरूर देते हैं इफोर इफाई ये नीचरल और बहुत ही जानी-मानी ओपनिंग है सेंटर कंट्रोल अगर किसी को ओपनिंग नहीं भी आती है कोई भी ओपनिंग तो वो किंग वाला पॉन चला के डेवलोग करके आसानी सी इस ओपनिंग को खेल सकता है लेकिन इसमें बीप में जाने के लिए मैं आपको एक बहुत सी जबजस लाइन बताऊंगा लेबर डर्निस वेरियेशन है इसमें एफोर एफाई और नाइट तो एफ्री नाइट से शिक्स जोस्तों ब्लैक से एफाई खेलने वाला यह मूँ तो जरूरी करता है और यहां पर अगर कोई डूई लोग कोई खेलता है तो यह लाइन नहीं होगी ब्लैक से लेकिन विशाप उपनिंग अगर कोई खेलता है विशी पोर तो इस लाइन में आप खेल सकते हैं यहां पर आपको खेलना है डेटाबेज में देखने के बाद यहीं मूँ मिलदा है कि C3 वाइट के लिगाइड़ है C3 आइडिया बेहाइंड इस मूँ और यहां पर ज्यादा डेटाबेज में आप जब गेम देखोगे तो नाइट F6 मुस्ट कॉमन मूव है लेकिन मैं आपको कुछ अलग एड़ाइ कि यहां आप नाइट F6 के बद्र आए डी 6 के लिए वाइट को एलाव किजिए डी 4 के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी डी 4 इसमें एक बार आपको पॉन्ट एक्स्पॉन करना है वाइट पॉन्ट एक्स्पॉन करता है और उसके बाद विशब 26 दोस्तों अब देखो यह प कि अभी वाइट का प्रॉब्लेम क्या है डी 4 पॉन्ट पे नाइट और विशब दो का अटेक है क्वीन और नाइट का सपोर्ट है नेक्स्ट टार्गेट हमारा विशब जी पॉन्ट और इस पॉन्ट पे इन्विजिबल प्रेशर बनाए चलिए यहां पे वाइट की और से क्या रिप्लाइ होना चाहिए तो जब बीबी 6 तो मोस्ट पीपल यहां पे खिलते हैं आपके भी सबको यहां आने से स्टॉप अब इस मूं में आपको खिलना है नाइट एप 6 अगें नाइट एफोर के क्रेट हैं वाइट का कॉमन रिप्लाइ है नाइट शी से डैवलोग के साथ अब देखो जहां इस मूं में इतनी पूजिशन के बाद कि सैक्रिफाइस नाइट टेक्स पीपोर आइट एफोर आइडिया बेहाइंड इस मूं नाइट टेक्स नाइट एफ़ाई इसमें अलग-अलग मूज है नाइन्थ मूव में दो मेन मूव है एक तो है बिश कि यहाँ पर तीन मूँ है बिश्जान शेक्रिफाइस ग्वाइट करेका कैसल और दूसरा नाइट टेक्स फोर तो क्या से कमें बता दूंगा सबसे पहले देख लेते हैं अगर वाइट शेक्रिफाइस करता तो अन्यों तो यहां पर को सींपल इंग डिश एफस सेफ जी यहां आपको खिलना है और ये एट के बाद वाइट अगर कैसल करता है तो यहां आपको रूख टेक्स नाइट नहीं करना है यह पोजिशन घ्यान रखे क्योंकि रूख टेक्स नाइट लूजिंग हूँ है 95 पॉर्क से आप रूख खोड़े एक मूँ आपको किंग जी एक कर कर सकते हो अब यहां इस गेम में आपको फाइदा क्या हो रहा है कि इतने मूँ उसके बाद कि पैर और विश्व है आपके पास दोनों कलर के विश्व की पैरिंग है यह ज्यादा स्ट्रॉंग मानी जाती है कि चलिए यहां पर हम देखते हैं एक मूँ पीछे लेते हैं कर यहां मान लोकी कैसल कर लिया कैसल में आपको भी कैसल करना है कि अभी भी आप अपना नाइट मत्ता छोड़ सकते हो अब क्या होगा अगर नाइट टेक्स एफोर दें दे फाइल और आपको अपना पॉन पीश्वापस मिल जाएगा और पोजिशन भी स्टॉंग होगी कि विशब डी थ्री यह मेंड मूव है यहां पर विशब डी थ्री के सामने डी टेक्स और विशब एफोर और यहां पर नाइट टी अब आप पोजिशन भी देख सकते हो कि सिंपल एक वाउन आप हो गये है और एंड गेम में गेम जाने वाली है तो यह गेम ब्लाक के कि एक और ओप्शन है कि नाइट एफोर के सामने अगर वाइट ने नाइट टेक्स एफोर किया तो सिंपल टेख पाई है फिर क्या हो रहा है वह आपको पता ही है बीशी देन भी स्पॉंट टेक्स देन कैसल यह सब आपकी पुरानी जो है स्टाइल हुआ जाएगे कि और नाइट मूँ में एक और भी मूँ है कि नाइट एक और एक और देखते हम यह सारे मूज मैंने बताए आपको नाइट सेटी के बार में चलिए यहां पर वाइट ने नाइट सेटी नहीं किया तो और कैसे पौन को सपोर्ट कर सकता है तो एक यह भी मूँ है शौट कैसे चलिए यहां पर कुछ छोटी मूटी ट्रैप लगाई है वाइट ने कि आप नाइट टेक स्पौन करो आरी एट आएगा आरी वन आएगा और आपके नाइट पर प्रेशर बनाके वो गेम में आसानी से अटेक कर सकता है पीश तो उसे वापस पीश मिली जाएगा लेकिन हमें यह ट्रैप में फसना नहीं है इसलिए हमें यहां पर करना है शौट कैसे अब हम थ्रेट दे रहें कि मैं नाइट से पौन मादा हूं यहां पर दो तरीके से पौन बचा सकते हैं एक तो है विश्प टू जी फाइव दूसरा रूप एवर अच्छा यह दोनों पोजिशन में आपको कैसे खेलना है मानलों के रूप विश्प जी फाइव किया तो यहां पर सिंपल आपको करना है एच सिक्स विश्प एच फोर और इसके बाद खेलना है जी फाइल अब देखो विश्प जी सिक्स जी थी में सिंपल लॉजिक के आपको पौन मिल रहा है और आप यह गेप विनिंग लेकिन कुछ कुछ लोग यहां पर सैक्रिफाइश देते हैं इस पोजिश्प में विश्प अटाने के बदले अगर नाइट टेक्स जी फाइव किया तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं कुछ आटेक काने वाला नहीं है पौन टेक्स देन विश्प टेक्स जी फाइव और सिम्पल विश्प टीफोर और धैन विश्प टू इफाइव और विश्प बीश्प बीटू बहुत सारे स्रेट के साथ आपका मुव हो रहा है और इसके बाद आप की मुव करके रूप को यहां लाके डिफेंस कर सकते आसाने से आपका पीस जाने वाला नहीं यह मेरी यहां यहां पर देख लिए आमने बीजी फाइल का रिप्लाइं कि बीजी फाइल नॉट गूर कि देखते हैं आरी वन में आपको कैसे खिलना है आरी वन में सेम स्टाइल नाइट सेक्रिफाइस रूप टेश्री फोर दैन डिफाइव तो दोस्तों यह पोजिशन के बाद भी ब्लाक की फिवर में गेम हो जाएगी यह बहुत ही मजेदार लाइन है ज्यादा परिप्रेशन करके इसी लाइन की ज्यादा बार प्रैक्टिस करके आप बहुत सारी गेम्स खेल के देखो बहुत मजाएगा दोस्तों और टूर्नामेंट में तो काफी मजाएगा तो चल लिए नए ओपनिंग के साथ मिलेंगे जल्द ही जैहिन जैगुद्राद